हेला स्टुएंट्स हम अप्राइटिंग सिस्टम के अंदर मेम्री मैनेजमेंट का टॉपिक डिस्स कर रहे थे जिसमें हमने देखा कि एक कंटिग्यूस मेम्री ऐलोकेशन क्या है और इसकी जो सब टेक्निक सेंफिक्स पार्टिशनिंग और वैरिवल पार्टिशनिंग को डिस्स किया आज से हम नौन कंटिग्यूस मेम्री ऐलोकेशन की जो सब कैटगरीज हैं जिसमें सबसे पहले आती है पेजिंग इसको डिस्स करना स्टार्ट करेंगे लास लेक्शर के अंदर हमने पेजिंग का थोड़ा सा इंटर्ड़क्शन किया था अगर आपने वो लेक्शर अभी तक नहीं देखा तो पहले आप वो लेक्शर देख लेए ताकि आपको पेजिंग का जो बेसिक कॉंसेप्ट है वो समझा जाएए अधरवाइज हम इस लेक्शर के अंदर पेजिंग के कॉंसेप्ट को डिटेल के अंदर डिस्क्स करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं पेजिंग क्या है लेट्स पोड़ आपके पास ये आपके में मेमरी है और आपके पास ये CPU है जब इस CPU में मेमरी को किसी डेटे की रिक्वेस्ट करता है तो में मेमरी रिस्पोंस के अंदर जो डेटा CPU को परवाइड करती है वो बाइट की फॉर्म में होता है इसलिए हम कहते हैं कि जो में मेमरी होती है वो बाइट अड्रेसिबल होती है यानि कि हम हमेशा इसकी space को bytes की form में represent करते हैं इसलिए हम यहाँ पर main memory की size है उसको bytes में represent करेंगे suppose करें मेमरी का size है वो है 16 bytes अब paging का concept ये कहता है कि हमने इस main memory को छोटे-छोटे equal parts में divide कर देना है like ये हमने इसको different blocks में divide कर दिया है अब यह पर यह जो एक ब्लोग बना है इस ब्लोग को हम कहते हैं frame important concept पर आपने याद रखना है कि mean memory को जो parts में हम divide करते हैं basically हम उसको frames में divide करते हैं और यह तमाम frames का size होगा वो equal होगा अब suppose करें कि हमने इस frame का size है वो रखा है 2 byte यान कि एक frame हमने 2 byte का रखा है तो आपकी mean memory के अंदर total number of frames कितने होंगे तो total number of frames calculate करने के लिए हम क्या करेंगे हम अपनी इस total memory को यानि कि 16 bytes को divide कर देंगे अपने frame के size के साथ तो 16 bytes को जब 2 पर divide करेंगे तो आपके पास बंचेंगे 8 frames यान कि अगर हम हर frame का size 2 byte रखें तो आपके main memory के अंदर total number of frames होंगे 8 यान कि 0 से लेकर 7 तक याद रहे कि अंदर हम बाइनी numbers की बात करते हैं और बाइनी numbers हमेशा 0 से हम start करते हैं इसलिए ये 0 से 7 तक total 8 frames बनेंगे actual में basically ये जो address होता है ये बाइनी numbers में होता है like 0000, 00001, 0010, 0011 and so on लेकिन क्योंकि हम यहाँ पर example समझ रहे हैं तो बाइनी numbers को याद करकना थोड़ा मुश्किल होता है इसलिए हम यहाँ पर addresses को decimal number के अंदर represent कर रहे हैं अब ये तो हो गया meme memory का concept दूसी साइट भी हमारे पास होता है process जिसको हमने इस main memory के अंदर load करना है so इस process को जो size है वो है 4 bytes अब पेजिंग का concept कहता है कि हमने इस process को भी blocks में divide कर देना है और यहाँ पर यह जो blocks बनेंगे इन blocks को हम कहते है page तो आपने यह concept याद रखना है कि main memory के in blocks को हम frames कहते हैं और process के in blocks को हम pages कहते हैं अब यहाँ पर एक और concept बहुत important है page को concept कहता है कि जो page का size है वो frame के size के equal होना चाहिए कि हमने यह main memory के अंदर frames बनाए हैं इनका हमने size के रखा 2 bytes तो यहाँ पर जो हम pages बनाएंगे process के अंदर इनका size भी क्या होना चाहिए 2 bytes ही होना चाहिए ऐसा क्यों क्योंकि जब हम इन pages को main memory के in frames के अंदर load करेंगे तो यह page frame के अंदर exactly fit आना चाहिए कोई भी internal fragmentation यहाँ पर मजूद नहीं होनी चाहिए इसलिए basically हम page का size और frame का size equal रखते हैं तो यहाँ पर process के अंदर page का size क्या होगा 2 bytes होगा क्योंकि हमारे frame का size क्या था 2 bytes था तो यहाँ पर मरबस process का size वो 4 bytes था और एक page का size है 2 bytes तो पर यहाँ पर दो basically pages बन जाएंगे page number 0 और page number 1 2 bytes यहाँ पर आ जाएंगे और 2 bytes यहाँ पर आ जाएंगे तो total 4 bytes जो आपके process के हैं वो दो pages में divide हो जाएंगे तो यह तो concept हो गया pages का और frames का अब हम बात कर लेते हैं इन bytes की कि bytes इन frames में किस तरह से store होंगे तो सबसे पहले frame के अंदर आपके पास पहले दो byte होंगे जिनका address कुछ ही होगा 0 number byte और 1 number byte इस तरह से next frame के अंदर आपके पास byte number 2 और byte number 3 इस तरह से byte number 4 byte number 5 और इस तरह से यह सारे सारे जो bytes हैं इस तरह से arrange होंगे जैनिके 0 से लेकर 15 तक total 16 bytes आपकी main memory के इन frames के अंदर मजूद होंगे इन bytes का address यहां mention करने की वज़ा यह है कि CPU जब भी data की request करता है वो bytes की form में request करता है इसलिए basically यहां पर इन bytes के addresses mention किये हैं इस तरह से इस process के अंदर भी आपके पास 4 bytes हैं तो पहले 2 bytes यह आपके page number 0 में होंगे यानिके byte number 0 और 1 यहां पर होगा और byte number 2 और 3 page number 1 के अंदर होंगे अब यह memory के concept के बाद तो अब यहां पर entry होगी CPU की आगे पढ़ने से पहले हमारे चैनल को subscribe कर ले हम कहते हैं CPU को कि इस P1 को execute करो तो P1 को execute करने के लिए जरूरी है कि यह P1 process है यह main memory के अंदर मजूद हो तो पहले इस process को हमें इस main memory के अंदर load करना पड़ेगा तब ही CPU इस process को execute कर सकता है तो इसको load करते हैं अब यहां पर force करें कि main memory के अंदर यह कुछ places हैं यह already fill हैं यानि कि यह पहले दो frames frame number 3, frame number 5 यहां पर already कोई दूसरा process या कोई data पड़ा है अब हम इस P1 को load करते हैं तो यह पहला page, page number 0 हम for example load करते हैं इस frame number 2 के अंदर यहां पर और इस process का यह दूसरा page है यहां कि page number 1 इसको हम load कर देते हैं इस frame number 4 के अंदर तब यह process P1 totally main memory के अंदर load हो चुका है अब CPU basically main memory के साथ connect होगा और P1 के relevant जो भी इसे data चाहिए वो इस main memory से request करेगा suppose करें CPU कहता है कि मुझे इस process का यह byte number 2 है वो चाहिए तो CPU आंसे request करेगा कि मुझे byte number 2 पर वायर किया जाए यह request जाएगी main memory के पास main memory अपनी इस पूरी space को analyze करेगी और देखेगी कि जो byte number 2 है वो यहां पर मुझूद है और यहां पर मुझूद data को CPU को return कर देगी लेकिन अगर आप यहां पर गोर से देखें कि यह byte number 2 हमारे इस process P1 का है नहीं यहां पर हमारे पास problem आ चुकी है problem यह है कि CPU ने जिस byte number 2 की request की थी वो byte number 2 हमारी main memory के अंदर इस जगह पर नहीं है बेलकि अगर आप इस diagram को गोर से देखें तो हमनी जो page number 1 है इसको load किया था इस frame number 4 के अंदर तो यह जो 2 है यह basically इस byte number 8 के अंदर मजूद होगा लेकिन क्योंकि CPU ने byte number 2 की request की थी तो main memory के अंदर byte number 2 तो यह होगा लेकिन यह invalid data होगा actual में होना यह चाहिए था कि main memory return में जो data बेजे वो इस byte number 8 का बेजे लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होगा क्योंकि CPU ने request की है byte number 2 की तो यहां पर basically problem यह आ रही है कि CPU जो address generate कर रहा है वो address है logical address जोकि इस process के point of view से CPU generate कर रहा है जबकि main memory जो address provide करती है वो करती है physical address तो यहां पर यह जोनों address different है तो इस problem को solve करने के लिए basically logical address और इस physical address के दर्मियान में हमारे पस कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जो इस logical address को इस physical address में convert करे और इसके लिए हम concept यूज करते हैं mapping का और इस mapping को एक concept को implement करने के लिए हम इसमाल करते हैं memory management unit का memory management unit basically इस logical address को इस physical address में convert करती है जिससे आपकी जो problem है ये solve हो जाती है अब memory management unit basically क्या करता है memory management unit basically एक page table maintain करता है computer के अंदर जितने भी processes चैन रहे होते हैं हर process का एक page table बनाया जाता है like ये जो page table होगा ये page table होगा P1 process का जो हमने ये memory के अंदर load किया है अब ये page table में क्या होता है इस page table में जितने भी आपके process के pages होते हैं उनका address होता है और इसके corresponding हमने वो page किस frame में load किया है वो हम यहाँ पर mention करते हैं like उदर आप देखें ये page number 0 हमने main memory के अदर कहां पर load किया था इस frame number 2 के अंदर ताब के page table के अंदर इस 0 के corresponding क्या होगा F2 frame number 2 इसके लिए यहाँ पर इसका address होगा इस तरह से page number 1 हमने कहां पर load किया था इस frame number 4 के अंदर यहाँ पर क्या होगा F4 यानि के frame number 4 का address तो इस page table की वद्दा से basically memory management unit इस logical address को physical address में convert करता है किस तरह से वो भी अभी हम समझते हैं अब CPU ने request की थी pipe number 2 की तो 2 को हम binary numbers के अदर किस तरह से represent करते हैं 2 का binary number होता है 1 और 0 अब यह जो binary number है इसके से कुछ bits page number को represent करते हैं और कुछ bits page offset को represent करते हैं यहाँ आपार example के अंदर यह जो left side वाला bit है यह page number को represent करता है और यह जो right side वाला bit है ये Page Offset को represent करता है किस तरह से देखें ये हमारे Memory Management Needle को बताता है कि आपने जाना है Page No.1 के अंदर तो Page Table के अंदर Page No.1 हमारे पस ये है Page No.1 बता रहा है कि हमने Page No.1 को लोड़ किया था Frame No.4 के अंदर तो यहां से हमें पता चल गया कि हमारा जो Required Byte है वो इस Frame No.4 के अंदर है अब Frame No.4 के अंदर हमारे पस दो Bytes है Byte No.8 और Byte No.9 इन दोनों में से कौन सा Byte CPU को चाहिए ये हमें बताता है Page Offset Page Offset कह रहा है कि जिस Byte का Offset 0 है वो CPU को Provide कर दो तो यहां पर यह पहला Byte होगा Byte No.8 इसका Offset होगा 0 और यह Next Byte होगा इसका Offset होगा 1 तो हमारे पस क्या है 0 यानि कि Memory Management Unit को पता चल जाएगा कि उसको Byte No.8 चाहिए तो इस तरह से Basically Memory Management Unit इस Binary Number की मदद से यह Find कर लेगा कि CPU कौन से Byte की डिमांड कर रहा है CPU ने Request की Byte No.2 की Memory Management Unit ने इसके Binary Number से Find कर लिया इसका Physical Address और यह Physical Address वो वेज़ देगा आगे Main Memory को Main Memory सिंपली Byte No.8 पर जाएगी इस Byte No.8 में जो भी डेटा होगा वो यहां से Send कर देगी CPU को और इस तरह से Basically आपका जो Process है CPU Execute कर ना Start कर देगा तो इस तरह से Basically Paging की टेकनिक वर्क करती है जिसमें हम अपने Process को Pages में डिवाइड कर देते हैं अपनी Main Memory को Frames में डिवाइड कर देते हैं और इन Pages को हम इन Frames में लोड करते हैं So I Hope आपको आज का जो Concept है पेजिंग का वो Clear हो गया होगा Next Lecture के अंदर हम एक और Example को डिसेस करेंगे जिसमें हम मज़ीड इटेल के अंदर इस Logical Address और इस Physical Address के Concept को समझने की कुछ करेंगे अगर आपको इस Lecture के अंदर की Problem है तो आप इस Lecture को दो से तीन दफार Repeat करके देखें I Hope आपको Lecture क्लिर हो जाएगा फिर भी अगर कोई Question है तो आप Comment Section के अंदर पूछ सकते हैं आज के इतना ही मिलते हैं Next Lecture के अंदर Thank You Very Much आपको बाहा RS सरी क्लिए ओ४ बाहा RS आपको सरी कारे सकतainen कि आपको जाएगा सब्सक्शने मिलते हैं सरी की B Eck L आपकोечат का देखें